कोरोना वायरस का संक्रमण दुनिया भर में तेजी से फैल रहा है। पूरी दुनिया में इसे लेकर पैनिक की स्थिति देखने को मिल रही है। हर दिन हजारों नए मामले सामने आ रहे हैं, जबकि सैकड़ों लोगों की मौत हो रही है। दुनिया भर के कई शहरों और पूरे देश में लॉकडाउन की स्थिति बनी हुई है। इस दौरान लोग घर से बाहर नहीं निकल पा रहे, इसीलिए समय गुजारने के लिए नए नए तरीकों के बारे में सोच रहे हैं। इन दिनों सबसे मुश्किल कार्य है बच्चों को व्यस्त रखना। जहाँ यह एक मुश्किल की घड़ी है, वहीं लोगों को मौका मिला है अपने परिवार के साथ वक्त बिताने एवं अपने बच्चों को वो शिक्षा दे पाने का जो उन्हें विद्यालय में देना संभव नहीं है। समय का सदुपयोग करना एवं हमेशा एक उमंग और उत्साह बनाए रखना ही जीवन का अर्थ है। हमें अपने बच्चों को यह सीख देनी चाहिए कि जीवन में किसी भी परिस्थिति में हार मानने की बजाय हम अपनी सकारात्मक सोच से परिस्थिति को अपने पक्ष में कर सकते हैं। ऐसे ही सकारात्मक सोच के साथ Ascent Public School हल्द्वानी के प्रबंधक श्री दिनेश नैनवाल जी अपने परिवार के साथ इन छुट्टियों का सदुपयोग कर रहे हैं। विद्यालय के सलाहकार श्री वाई पी वर्मा जी के परामर्श के साथ उन्होंने अपने बच्चों को कई क्रियाकलापों में व्यस्त रखा है। साथ ही उन्होंने अपने बच्चों को यह ज्ञान दिया कि इंसान को हमेशा अपनी ज़मीन से जुड़ा रहना चाहिए। केवल आधुनिक सुविधा की चीज़ें इस्तेमाल करना ही काफ़ी नहीं, हमें हमारी संस्कृति को भी सहेज कर रखना है। उन्होंने अपनी कोशिशों से एक मिसाल कायम की है। हम सभी को उनसे सीख लेनी चाहिए। कोरोना।